काफ्या की हुई घर वापसी काफ्या रहेगी प्रतिक्षा के साथ प्रतिक्षा के घर पर काफ्या ने मिलाया मलहार की साथ हाथ मलहार करेगा प्रतिक्षा के इज़त पर खात जी हाँ क्या है पूरी खबर चलिए आपको बताते हैं दरसल हम बात कर रहे हैं कलर्स टीवी शो धरम पतनी की जिसके अपकमिंग ट्रैक में हम देखेंगे कि काव्या की घर वापसी हो चुकी है जहां पे काव्या के पिता बताते हैं कि अब से काव्या इसी घर में रहेगी और ये सब जानकर बहुत ज़्यादा परिशान होते हैं कहीं न कहीं रवी और रवी ये सारा सर्च प्रतिक्षा को बताते हैं जिसके बाद प्रतिक्षा कहीं न कहीं बहुत ज़्यादा उदास हो जाती है। वही हम दूसरी और देखेंगे कि काव्या अब घर में रहकर ये प्लान बनाती है। कि अब कैसे भी करके प्रतिक्षा के साथ कोई छलकलना है और पतला लेके रहना है। जिसके लिए काव्या देती है मलहार को ये वादा की अब प्रतिक्षा को सौप के रहेगी मलहार को काव्या। जहां पे मलहार और काव्या मिलकर करते हैं प्लैनिंग प्लोटिंग और प्रतिक्षा के इज़त पे होता है घात। जहां पे सभी घरवाले होते हैं घर से बाहर और इसी बीच में मलहार सराप के नसी में कर देता है प्रतिक्षा को और इसके बाद प्रतिक्षा के उपर खुद लेटते वे नज़राता है मलहार और इतनी में ही सभी घरवालों की एंट्री हो जाती है जहां पे रवी का गुस् शाल की वज़ा से आखिर का प्रितिक्षा और रवी करिस्ता कहां तक जाएगा मिलक्या लगता है आपको और साथ ही ऐसे और तमाम खपरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भोले